दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। दोस्तों, ऐसी खबर आ रही है कि Dry kaveri engine को लेकर G T R E H L के साथ पार्टनरशिप करने जा रही है। Dry kaveri engine को डीआरडीओ की गैस टर्बाइन रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट बनाती है और वो इस प्रोजेक्ट को लेकर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के साथ पार्टनरशिप करेंगे, जिसमें Dry kaveri engine को एच एल मैन्युफैक्चर करेगा। यहाँ पर आपको बता दें कि G T R E dry Kaveri engine को बनाती है और इसके साथ ही ऐसा ही एक इंजन एच एल भी बना रहा है। एच एल अपने H T F E twenty five engine को अपग्रेड कर कर उसके मैक्सिमम थ्रस्ट को इंक्रीज करने जा रहा है और उस इंजन के बारे में ऐसी इम्प्लीकेशंस हैं कि उस इंजन को हमारे जैगुआर फाइटर एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल किया जा सकता है। एच एल के इंजन के बारे में भी ऐसी जानकारी है कि वो भी 40 के एन तक का थ्रस्ट जनरेट कर सकता है और Dry kaveri engine भी 46 के एन तक का थ्रस्ट जनरेट करेगा। और इससे पहले भी एच एल के पास इंजन्स को मैन्युफैक्चर करने का एक्सपीरियंस है, तो एच एल इन इंजन्स को मैन्युफैक्चर करने के लिए एक अच्छा पार्टनर है। ये नया इंजन जो कि Dry kaveri engine है, इसे भारत के अनमैन्ड स्टेल्थ बॉम्बर प्रोग्राम में इस्तेमाल किया जाएगा। इस इंजन को मैन्युफैक्चर करने के लिए एच एल की इंजन डिवीजन का इस्तेमाल किया जाएगा। इस इंजन को 2024 तक सर्टिफाई करने का प्लान है और इसके बाद ये प्रोडक्शन में एंटर हो जाएगा। Dry kaveri engine में इसके आफ्टर बर्नर सेक्शन का इस्तेमाल नहीं किया गया है। इसे पहली बार एरो इंडिया 2021 में दिखाया गया था। जी टी आर ई ने इसके पहले four pre production dry Kaveri engine के ऊपर काम शुरू कर दिया है, जिन्हें कि फर्दर फ्लाइट ट्रायल्स के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और इस इंजन की पूरी टेस्टिंग हो जाने के बाद ही 2024-25 तक इसकी प्रोडक्शन शुरू होगी। Dry kaveri engine का जो ड्राई थ्रस्ट होगा वो 46 के एन तक का होगा और इसे बहुत जल्द इंडोर एरोस्पेस टेस्ट बेड के ऊपर टेस्ट किया जाएगा। इस टेस्टिंग में इस इंजन से जो डिफरेंट पैरामीटर से डाटा कलेक्ट किया जाएगा उसे बाद में इस इंजन की इम्प्रूवमेंट में इस्तेमाल किया जाएगा। इस डाटा को कलेक्ट करने के लिए ऐसे सेंसर्स का इस्तेमाल किया जाएगा जो कि हल्की सी वाइब्रेशन को भी डिटेक्ट कर सकते हैं और बाद में इसी डेटा के इस्तेमाल से इंजीनियर्स इस इंजन में फर्दर इम्प्रूवमेंट्स कर सकेंगे जो कि इसकी अवेलेबिलिटी और एफिशिएंसी को लेकर हो सकती हैं। Defence metallurgical research laboratory D M R L, जो कि डी आर डी ओ की एक लैब है, उन्होंने हाल ही में एक नई टेक्नोलॉजी को अचीव किया है। उन्होंने हाल ही में नियर आइसोथर्मल फोर्जिंग टेक्नोलॉजी को एस्टेब्लिश किया है, जिसके इस्तेमाल से एक इंजन की हाई प्रेशर कंप्रेसर डिस्क की सभी फाइव स्टेजेस को भारत मैन्युफैक्चर कर सकेगा। ये लेबोरेटरी अपनी unique 2000 M T isothermal forge press के इस्तेमाल से difficult to deform titanium alloy के इस्तेमाल से डिस्क बना सकते हैं। डी एम आर एल अभी हर तरह की हाई प्रेशर कंप्रेसर डिस्क को मैन्युफैक्चर कर सकते हैं और हर तरह के इंजन के लिए कर सकते हैं।
इस नई टेक्नोलॉजी से हमारी फॉरेन एक्सचेंज की भी बचत होगी और हमें ऐसी डिस्क को बाहर से इंपोर्ट भी नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पर आपको बता दें कि हाई प्रेशर कंप्रेसर डिस्क एक इंजन का सबसे ज़्यादा रिप्लेस किया जाने वाला कंपोनेंट होता है और ऐसे क्रिटिकल कंपोनेंट की लोकलाइजेशन हो जाने के बाद हमारे इंडिजिनस जेट इंजन प्रोग्राम को बहुत ज़्यादा बूस्ट मिला है। मिधानी इस इंजन प्रोजेक्ट में स्पेशलाइज्ड एलॉयज़ को सप्लाई करेगी, जैसे कि स्टील, टाइटेनियम और निकल। ये इंजन की मेन बॉडी पार्ट्स को बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। यहाँ पर आपको बता दें कि हमारा ड्राई इंजन प्रोजेक्ट एक काफ़ी क्रूशियल प्रोजेक्ट है। इससे पहले भी हमने बात की थी कि हमारा Kaveri engine fail होने का एक ये भी बड़ा कारण था कि हमने सीधा एक हाई कैपेसिटी इंजन को बनाना शुरू कर दिया था, बल्कि सही कोर्स ऑफ एक्शन ये होता कि हम पहले एक छोटा इंजन बनाते और बाद में उससे एक्सपीरियंस गेन कर कर एक नया और बड़ा इंजन बनाने की कोशिश करते, जैसे कि जापान ने की थी। जापान ने पहले एक 50 के एन के थ्रस्ट के करीब वाला इंजन डेवलप किया था और बाद में ही उन्होंने अभी एक हाई कैपेसिटी इंजन को बनाया है। और ड्राई Kaveri engine के साथ भी हम यही करने की कोशिश कर रहे हैं। हम पहले ड्राई Kaveri engine के ऊपर काम कर रहे हैं और इस इंजन प्रोजेक्ट की सक्सेसफुल हो जाने के बाद ही हम एक नया हाई कैपेसिटी वाला इंडिजिनस इंजन डेवलप करने की कोशिश करेंगे। ड्राई Kaveri engine एक नॉर्मल इंजन नहीं होगा, ये हमारे स्टेल्थ अनमैन्ड बॉम्बर प्रोग्राम के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। हमारे स्टेल्थ बॉम्बर के लिए एक ऐसे ही इंजन की आवश्यकता है जो कि कम से कम हीट सिग्नेचर प्रोड्यूस करता हो और वो एयरक्राफ्ट के लिए रिक्वायर्ड थ्रस्ट भी प्रोड्यूस करता हो। यहाँ पर आपको बता दें कि इंजन्स को बनाने के मामले में एच एल के पास भी एक्सपीरियंस है और gtre के पास भी एक्सपीरियंस है, और अगर दोनों कंपनीज मिलकर इस डोमेन में काम करती हैं तो ऐसा हो सकता है कि दोनों एक अच्छे इंजन प्रोडक्ट को सामने लेकर आ सकते हैं जो कि हमारे एक्सपेक्टेशंस को एक्सीड कर सकता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जरूर लाइक और शेयर करें। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।